दोस्तों नमस्कार, आपकी सफलता ही मेरा मिशन है। GYANKOSH Education पर आपका अभिनंदन है। मित्रों, इस समय आप देख रहे हैं कि आपके अपने प्यारे चैनल GYANKOSH Education के माध्यम से टीजीटी और पीजीटी का कंप्लीट तैयारी करवाया जा रहा है, जिसमें आपको लेक्चर वीडियो भी मिल रहा है और प्रैक्टिस सेट भी मिल रहा है, ठीक है ना। इसके पहले बहुत सारे वीडियोस अपलोड हो चुके हैं, अगर नहीं देखे होंगे तो जो 2022 का TGT/PGT का स्पेशल प्लेलिस्ट है आप उसको देख लीजिए। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो या फिर पुराने हैं तो इतना मैं निवेदन जरूर करूंगा, इस चैनल के प्लेलिस्ट में आप जाएं और वहां बहुत सारे वीडियोस के बहुत सारे वीडियोस के प्लेलिस्ट आपको वहां मिलेंगे, जिसमें TGT, PGT, LT grade का एक प्लेलिस्ट है, फिर GIC Lecturer का एक प्लेलिस्ट है, फिर उसके बाद से आपका जूनियर एडेड का प्लेलिस्ट है और उसके बाद आपका कुछ प्रैक्टिस सेट का प्लेलिस्ट है। इस तरह से करीब करीब डेढ़ सौ पौने दो सौ के आसपास वीडियो आपको वहाँ मिलेंगे, वहाँ से अपनी तैयारी कर सकते हैं। हालांकि उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, तो आप वहाँ से भी आप उन वीडियोस को पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। तो आइए हम लोग सीधे अपने टॉपिक पर आते हैं। इसके पहले आप लोग kavyashastra के जो तीन काव्यशास्त्री यानी कि भरत मुनि का, भामह का और दंडी का वीडियो पढ़ चुके हैं, उनका डिटेल अध्ययन आप कर चुके हैं। आज हम लोग वामन के बारे में पढ़ेंगे, फिर उसके बाद उद्भट के बारे में पढ़ेंगे, रुद्रट के बारे में पढ़ेंगे, आनंदवर्धन के बारे में पढ़ेंगे और अभिनवगुप्त के बारे में पढ़ेंगे। इतने लोगों के बारे में आज हम लोग अध्ययन करेंगे, ठीक है ना। तो आइए वामन के बारे में हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं, इनका विस्तृत तथ्य, क्योंकि जो प्रश्न मैं दे रहा हूँ यहाँ टू दी पॉइंट है। इसी तरह के प्रश्न एग्जाम में आएंगे और किस तरह से आएंगे उसको मैं इंगित भी करते चलूँगा। चलिए, वामन रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य माने जाते हैं। क्या माने जाते हैं? रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य माने जाते हैं। ये प्रश्न आपका यहाँ से बनता है, ठीक है ना। और इनके अगर समय की बात है तो 8वीं शताब्दी माना जाता है, इनका 8वीं शताब्दी का उत्तरार्ध इनका जो है कि समय माना जाता है, उस समय में ये विद्यमान थे। वामन कश्मीर नरेश जयापीड के मंत्री थे। किसके मंत्री थे? कश्मीर नरेश जयापीड के ये मंत्री थे। ये भी आपको जानना बहुत जरूरी है, ठीक है ना। अब आचार्य वामन ने एक ग्रंथ की रचना की थी जिसका नाम था काव्यालंकार सूत्र। क्या नाम था? काव्यालंकार सूत्र नामक ये मतलब ग्रंथ की रचना इन्होंने किया है। और सबसे बड़ी बात कि यह स्वयं ही इन सूत्रों पर वृत्तियां भी लिखी, वृत्ति भी लिखे हैं स्वयं, इन सूत्रों पर वृत्ति भी लिखे हैं काव्यालंकार सूत्र पर, ठीक है ना। और काव्यालंकार सूत्र से संबंधित एक दो प्रश्न और भी पूछे जा सकते हैं इस तरह से कि काव्यालंकार सूत्र में कुल श्लोकों की, सूत्रों की संख्या कितनी है, तो आपका हो जाएगा तीन सौ उन्नीस। तीन सौ उन्नीस सूत्र इसमें हैं और पांच परिच्छेद हैं। परिच्छेद का मतलब वही अध्याय की बात मतलब हम कर रहे हैं, पांच अध्याय और तीन सौ उन्नीस सूत्र हैं। ये आप बढ़िया से तैयार करेंगे, ठीक है। वामन के जो काव्य सिद्धांत हैं उसको थोड़ा सा देख लिया जाए तो वामन जो है कि रीति को काव्य की आत्मा माने हैं। किसे काव्य की आत्मा माने? रीति को काव्य की आत्मा माने हैं, जिसे रीतरात्मा काव्यस्य, ये इनका सूक्ति है, ये इनका सूत्र है। यह गुण तथा अलंकार का परस्पर विभेद करते हैं, गुण का और अलंकार का ये आपस में विभेद करते हैं और गुण को अलंकार की अपेक्षा अधिक महत्व देते हैं। वामन जो है गुण को अलंकार की अपेक्षा अधिक महत्व देते हैं। यह वैदर्भी, गौड़ी और पांचाली इन तीन रीतियों की कल्पना की है, मतलब ये तीन रीति जो है कि इन्होंने ही एक तरह से प्रतिपादित किया है, इसकी कल्पना इन्होंने किया है, ठीक है ना। यह दस प्रकार के गुण मानते हैं और दस शब्द गुण और दस अर्थ गुण, ये इतना, ये दोनों मिला करके ये बीस प्रकार के गुण की कल्पना किए हैं। यानी प्रश्न अगर ऐसे पूछे कि बीस प्रकार के गुण की कल्पना किस आचार्य ने किया है, तो आपका उत्तर हो जाएगा वामन, ठीक है। पांचवा जो है कि आपका है वक्रोक्ति को सादृश्य मूलक लक्षणा मानते हैं। ये वक्रोक्ति को क्या मानते हैं? सादृश्य मूलक लक्षणा ये मानते हैं, ठीक है ना। और सबसे बड़ी बात कि समग्र अर्थालंकारों को उपमा का प्रपंच मानते हैं, यानी उपमा अलंकारों के महत्व देते हैं और सभी अर्थालंकार को उपमा अलंकार का प्रपंच मानते हैं। ये वामन के संदर्भ में इतने तथ्य हैं। अब आइए हम लोग उद्भट के बारे में पढ़ लेते हैं। उद्भट, उद्भट जो है कि यह अलंकार से संबंधित आचार्य है, मतलब अलंकारवादी आचार्य थे ये, ठीक है। इनका समय, अगर इनकी समय की बात करें तो इनका भी समय आठवीं शताब्दी ही माना जाता है। और आचार्य बलदेव उपाध्याय ने बताया है कि यह कश्मीर के राजा जयापीड के सभा पंडित, क्या थे? ये सभा पंडित थे, जयापीड के सभा पंडित थे। हालांकि वामन जो है कि उनके क्या थे? मंत्री थे। किसके? जयापीड के वो मंत्री रहे हैं और यह जो है कि जयापीड के सभा पंडित, ठीक है ना। ये जानना आपको जरूरी है। आगे देखिए, उदय आचार्य उदय उद्भट ने काव्यालंकार सार संग्रह एक ग्रंथ की का रचना इन्होंने किया है। क्या? काव्यालंकार सार संग्रह नामक ग्रंथ की रचना किया है और अलंकारों का आलोचनात्मक एवं वैज्ञानिक ढंग की विवेचना भी इन्होंने ही किया है। अलंकारों का वैज्ञानिक तथा आलोचनात्मक ढंग से व्याख्या ये किए हैं। ठीक है। उद्भट के विशिष्ट सिद्धांत जो हैं वह किस प्रकार से, इसको जान लीजिए। उद्भट के जो विशिष्ट सिद्धांत हैं, पहला यह है कि अर्थ भेद से शब्द भेद की कल्पना इन्होंने किया है, अर्थ भेद से शब्द भेद की कल्पना की है। दूसरा इनका सबसे मुख्य सिद्धांत जो है वह श्लेष को सभी अलंकारों से क्या मानते हैं, श्रेष्ठ मानते हैं। अलंकार, सभी अलंकारों में श्लेष को श्रेष्ठ मानते हैं और श्लेष के दो भेद मानते हैं, एक शब्द श्लेष और एक अर्थ श्लेष। शब्द श्लेष और अर्थ श्लेष, ये दो अलंकारों की कल्पना करते हैं। और सबसे बड़ी बात कि अर्थालंकार में इसे इसे परिगणित करते हैं, मतलब इसे अर्थालंकार में ही मानते हैं। जबकि आप जानते हैं कि श्लेष अलंकार शब्दालंकार के अंतर्गत गणना किया जाता है, लेकिन ये उद्भट ने ये श्लेष अलंकार को अर्थालंकार के अंतर्गत मानते हैं। तो एक प्रश्न यहाँ से बन सकता है कि किस आ, कौन से आचार्य जो है शब्दा वो क्या नाम श्लेष अलंकार को अर्थालंकार के अंतर्गत मानते हैं। ठीक है ना। काव्य गुणों की संघटना को ये धर्म मानते हैं और अर्थ के दो भेद ये मानते हैं, सुचारित सुस्त और अविचारित रमणीय, ये दो मानते हैं। ठीक है ना। दोस्तों ये प्रश्नों का संकलन कैसा है आप हमें अवश्य बताएंगे कमेंट करके, क्योंकि आपके कमेंट के आधार पर हमें एक एक प्रकार का दिशा मिलता है कि किस तरह का वीडियोस आपको चाहिए। ठीक है ना। और अगर किसी प्रकार का वीडियो अगर आपको चाहिए, क्योंकि आप कह कह रहे हैं कि उसमें कई लोग कह रहे हैं कि अलंकार पर वीडियो लाइए, तो अलंकार वीडियो आएगा, लेकिन अभी जो शुरुआत हुआ है इसको थोड़ा सा पढ़ लिया जाए, उसके फिर अलंकार अलंकार कह रहे हैं वो व्याकरण, व्याकरण पर वीडियो आपको मिलेगा, लेकिन पहले इसको तैयार कर लीजिए। गद्य साहित्य पद्य साहित्य के इतिहास जो है, इसका इतिहास का विकास उसको देख लिया जाए, उसका तब फिर किया जाएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, निरंतर वीडियो को प्राप्त करना चाहते हैं, तो जैसा कि सब लोग कहते हैं, मैं भी वही आपसे निवेदन करूंगा कि आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और सभी लोग लाइक और शेयर अवश्य कीजिए। ठीक है ना। अब ये रुद्रट के बारे में हम लोग देख लेते हैं। रुद्रट जो कि कश्मीर के निवासी थे। कहाँ के निवासी थे? कश्मीर के निवासी थे। और इनका समय नौवीं शताब्दी माना जाता है, नौवीं शताब्दी का पूर्वार्ध माना जाता है। और इनका भी एक अलंकार है काव्यालंकार, ठीक है ना, उसी नाम से, जिस नाम से भामह लिखे थे उसी नाम से काव्यालंकार ये लिखे हैं। लेकिन इसमें अध्यायों की संख्या जो है कि सोलह है और श्लोकों की संख्या कितनी है, तीन सौ चौंतीस है।
सॉरी सात सौ चौंतीस। श्लोकों की संख्या कितनी है? सात सौ चौंतीस है। और अध्यायों की संख्या कितनी है? सोलह है, ठीक है ना। आप कमेंट करके बताएंगे कि भामह का जो काव्य अलंकार है उस वह कितने परिच्छेद में है, आप यह हमें कमेंट करके बताएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे एक तथ्य और है, संभवतः रुद्रट ने ही सर्वप्रथम वैज्ञानिक ढंग से अलंकारों को चार वर्गों में बांटा है, वास्तविक, औपम्य, अतिशय और श्लेष। इन चार भागों में जो है ये वैज्ञानिक ढंग से बांटे हैं, ठीक है ना। अब आइए आनंदवर्धन की बात कर ली जाए। आनंदवर्धन कश्मीर के राजा अवंती वर्मा के सभा पंडित थे। ये क्या थे? कश्मीर के राजा अवंती वर्मा के सभा पंडित थे। यह नौवीं शताब्दी का उत्तरार्ध इनका समय माना जाता है, नौवीं शताब्दी का उत्तरार्ध, ठीक है। और ध्वनि संप्रदाय इनका एक सबसे शानदार और सबसे चर्चित ग्रंथ है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात कि ध्वनि संप्रदाय के यह जो है कि प्रवर्तक माने जाते हैं। ध्वन्यालोक, सॉरी ध्वन्यालोक जो है इनका सबसे चर्चित ये ग्रंथ है। ध्वनि संप्रदाय बोल दिए हैं, सॉरी, ध्वन्यालोक जो है इनका सबसे चर्चित ग्रंथ है और ये ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं। इन दो तथ्यों को जानना बहुत जरूरी है। और ध्वन्यालोक में अगर उद्योग यानी कि अगर अभ्यास की बात, चैप्टर की बात किया जाए यानी अध्याय की बात किया जाए तो चार उद्योग हैं, माने चार अध्याय हैं, ठीक है ना। और जो मूलतः कारिकाएं माने सूत्र की व्याख्या के रूप में, माने सूत्रों की व्याख्या किया गया है ध्वन्यालोक में, ठीक है। चलिए अब हम लोग अभिनवगुप्त के बारे में जान लेते हैं। अभिनवगुप्त जो है यह कश्मीर के यह भी निवासी थे। ये कहाँ के निवासी थे? यह कश्मीर के निवासी थे। और इनका समय दसवीं शताब्दी का उत्तरार्ध माना जाता है। क्या माना जाता है? दसवीं शताब्दी का उत्तरार्ध माना जाता है। और अभिनवगुप्त के पिता का नाम नरसिंह गुप्त था। क्या नाम था? नरसिंह गुप्त था, जिनको चुखुलक के नाम से जाना जाता है। और माता का नाम यानी अभिनवगुप्त की माता का नाम विमलका था। क्या था? विमलका था। अभिनवगुप्त ने व्याकरण शास्त्र, ये ध्यान दीजिएगा, बहुत अच्छा तथ्य यहाँ आपको मिलेगा। अभिनवगुप्त ने व्याकरण शास्त्र का अध्ययन किसके द्वारा किया था? व्याकरण शास्त्र का अध्ययन माने एक तरह से व्याकरण शास्त्र के गुरु कौन थे? तो खुद इनके पिताजी यानी नरसिंह गुप्त ही थे, ठीक है ना। और ध्वनि शास्त्र की बात अगर किया जाए तो ध्वनि शास्त्र के जो आ, जो ज्ञान इन्होंने प्राप्त किया, ध्वनि शास्त्र का जो अध्ययन किया, वह किस गुरु के अधीन रह करके किया? तो भट्ट इंदुराज, भट्ट इंदुराज के अधीन रह करके इन्होंने ध्वनि शास्त्र का अध्ययन किया। और नाट्य शास्त्र की बात अगर किया जाए तो नाट्य शास्त्र के इनके जो गुरु थे वह भट्ट तौत थे। ये तीन गुरु इनके थे और यह तीनों आपको जानना जरूरी था। अभिनवगुप्त तंत्रालोक, तंत्रालोक नामक एक जो है कि ग्रंथ लिखे थे, जो कि दार्शनिक ग्रंथ, एक श्रेष्ठ दार्शनिक ग्रंथ था। और यह ग्रंथ रत्न तंत्र शास्त्र, रत्न तंत्र शास्त्र का विश्वकोश माना जाता है। यह ग्रंथ जो है रत्न तंत्र शास्त्र का क्या माना जाता है? विश्वकोश माना जाता है। तो इतना जो है कि आप आज हम लोग पढ़ेंगे, इसके बाद से और भी आचार्यों के बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। अब तक आप हमारे साथ बने रहे, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अगर अब तक आप वीडियो को देख रहे हैं तो निश्चित है कि आप अपने जीवन में कुछ बड़ा परिवर्तन करना चाहते हैं और इसी तरह से छोटा-छोटा वीडियो दे करके आपकी मैं तैयारी कंप्लीट करवा दे रहा हूँ। और जाते-जाते बस वही एक छोटा सा निवेदन, एक छोटा सा रिक्वेस्ट, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। फिर हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।